आज कल एक कब्ट्या चली हुई थी कि सच बात पूछती हूँ बताओ ना बाबुजी सुनाओ ना बाबुजी की याद मेरी आती नहीं पर ये कैसे हो सकता है एक पिता को अपनी वेटी की याद ना आए वो अपने कलेजी के टुकड़े को वीदा तो कर देता है वो हमेशा उसके दिल में रहती है उसी पिता की भावनाओं को ब्यक्त करते हुए मैंने कुछ लिखा हुआ है अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज लाइक और सेयर कीजिएगा जो कुछ इस तरह है कि सच बात में तुषको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सच बात में तुझको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे तेरे खिलखिला हट से कभी था घर मेरा सजिता खुछियों के संग था तिरा हर रूप निखरता उन खुछियों को अब मैं दूर पाता हूं बेटाजी खुद को समझाता हूं बेटाजी कि याद तेरी आती मुझे सच बात मैं तुझको बताता हूं बेटाजी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे जब पढ़ता था भीमार तुछ में मा मेरी दिखती कभी प्यार कभी डार से तुँ ख्याल थी रखती अब कौन लाड लगाएगा बेटा जी प्यार दिखाएगा बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सच बात मैं तुझको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे ठक हार कर जब कभी मैं आफिस से था आता पानी का वो गिलास तेरे हाथ से थपाता इक तेरी मुसकान पे सब भूल जाता था बेटा जी मुसकाता था बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सच बात मैं तुझको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे जाने की बात तेरे ये घर खाली हो गया कम रहे तेरा सुना ये हर कोई कह रहा तक ये को तेरे गले लगा के रोता हूँ बेटा जी कभी हसता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सच बात मैं तुझको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सुबह उठकर तेरे हाथ की वो चाय की प्याली गुसा गर हो जाती थी कभी मेरी घर वाली तेरा मुझको फिर वो चिड़ाना बेटा जी समझाना बेटा जी कि याद तेरी आती मुझे सच बात मैं तुझको बताता हूँ बेटा जी सुनाता हूँ बेटा जी कि याद में तेरी आती मुझे थेंक यू अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज लाइक किजिएगा और प्लीज मेरी आवाज पे मत जाईएगा मेरी राग पे मत जाईएगा मेरी कप्चा पर ध्यान दीजेगा क्योंकि इसमें मेरी तबियत नहीं सही है तो गला मेरा रूधा हुआ है थेंक यू